आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि find the points of local maxima and local minima अगर होता है तो ऑफ द फॉलोइंग फंक्शन, इस वाले फंक्शन का, एंड साथ ही साथ also find maximum and local minimum. ठीक है, local maximum and local minimum values भी बतानी है। ठीक है, चलो देखो, तो अगर मेरा कोई फंक्शन y is equal to या f x is equal to, ये कितना है, x का क्यूब है और माइनस में थ्री एक्स और प्लस में थ्री है, तो इसका local maxima minima निकालने के लिए हम इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं। तो एफ डैश एक्स वो कितना आएगा, देखो एक्स को एक्स क्यूब का differentiation x three x square होता है और एक्स का डिफ्रेंशिएशन सिर्फ थ्री होगा, तो ये हो जाएगा सिर्फ थ्री, और कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन तो जीरो हो गया। ठीक है, तो अब मैं क्या करता हूँ कि इसको जीरो के इक्वल करता हूँ, तो जीरो के इक्वल करूँगा तो थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री is equal to zero होगा। इसका मतलब three times of x square minus one is equal to zero. ठीक है, इसका मतलब कि x square is equal to कितना वन, इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी प्लस माइनस वन। अब, अब ये एक्स की वैल्यू पर एक्स इक्वल टू वन और माइनस वन, ये हमारे local maxima और मिनिमा पॉइंट होंगे। ठीक है, अब कौन सा मैक्सिमा है कौन सा मिनिमा है उसको जानने के लिए हम क्या करेंगे, अपने फंक्शन को डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो चलो करते हैं। तो देखो एफ डबल डैश एक्स अगर मैं करता हूँ, एफ डबल डैश एक्स, तो वो कितना आएगा, देखो ये यहाँ से एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, टू एक्स होगा, तो टू एक्स इंटू थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स एक्स हो जाएगा। ठीक है, और कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो, तो एफ डबल डैश एक्स की वैल्यू कितनी आई है, सिक्स एक्स आई है। तो अगर मैं एफ डबल डैश वन की वैल्यू निकालता हूँ तो वो आएगी सिक्स, और f double dash minus one की वैल्यू निकालता हूँ तो वो आएगी माइनस में सिक्स। और जब डबल डिफरेंशिएशन नेगेटिव आता है तो ये देता है मैक्सिमा। ठीक है, और जब पॉजिटिव आता है तो ये देता है मिनिमा। ठीक है, तो x is equal to क्या है, minus one, x is equal to minus one ये मैक्सिमा देगा। ठीक है, और x is equal to one ये मिनिमा देगा। ठीक है, अब कितनी वैल्यू होगी वो निकाल लेते हैं। तो f of x is equal to था मेरा, f of x is equal to कितना है, x cube minus three x plus three, x cube minus में थ्री एक्स और प्लस में थ्री है ये एफ ऑफ एक्स। तो एफ ऑफ माइनस वन निकालता हूँ तो ये आएगा मैक्सिमा। ठीक है, local maxima. ठीक है, तो एफ ऑफ माइनस वन निकालूंगा तो यहाँ पर देखो माइनस वन आएगा और माइनस माइनस ये कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस में थ्री और प्लस में थ्री। ठीक है, तो तीन तीन छः माइनस वन कितना फाइव। ठीक है, तो और एफ ऑफ वन निकालूँ तो एफ ऑफ वन ये होगा मेरा मिनिमा, ठीक है? तो एफ़ ऑफ़ वन करूँगा तो यहाँ पर आएगा वन और माइनस में थ्री और प्लस में थ्री तो ये तो गया तो बचा कितना? वन। तो ये दोनों वैल्यूज़ मेरे लोकल, ये मैक्सिमा, local minima और किस वैल्यूज़ पर आएँगे? X is equal to minus one पर maxima, x is equal to one पर मिनिमा। तो ये अपना आंसर। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।